आपका बहुत बहुत स्वागत है मैं मालसुतिवारी मोडिवेशनल स्पीकर और स्टुडेंट कंसर्टेंट आज बात करूंगा ICR कटाफ 2000 पुर्नेश की जिन लोगों ने भी ICR का पेपर दिया है एक जुलाई को उनके लिए ये वीडियो बहुत इक्पॉर्डेट है मैं इसमें बताने वाला हूँ तीन वो टॉप यूनिवर्स्टी उनका कटाफ कितना जा सकता है और अगर आप जनरल के हैं या फिर आप प्रफ एश्टी यसी ओवी सीपित जिस भी कटेगरी के हैं इसके हिसाब से मैं आगे कटाफ बताऊंगा फिर आपको बताऊंगा कि कटेगरी वाह जो टॉप यूनिवर्स्टी हैं उन में कितना कटाफ जा सकता है तो इस वीडियो को लास्ट रख देखेए और इस वीडिय तो देखे अगर आप पेपर दिया है आपका 17 जुलाइं को रिजल्ट भी आ गया है तो मैं बताना चाहता हूं कि अगर आप जनरल के हैं तो एक सेव जोन होता है कि जितना अगर आपका मार्ट आ गया तो आप फिर सेफ जोन में चले जाते हैं कि आपको बढ़िया कॉलेज कोई मिलेगा ही मिलेगा तो मैं अगर जनरल की बात करूँ तो जनरल का 355 प्लस या 360 प्लस हो तो फिर जनरल को एक कॉलेज बढ़िया मिल सकता है अगर आप EWS के हैं EWS मतलब की जो economic weaker section जो की जनरल में ही कटेगरी बनाई गई है उसमें से आपका फिर 345 प्लस होना चाहिए कटाफ के है तब फिर आपका 260 प्लस होना चाहिए तभी आप एक सेब जोन में हैं और आपको कोई बढ़िया कॉलेज मिल सकता है यह मैंने आपको बताया कि कटेगरी वाइज आप कितना कटाफ जा सकता है अब मैं बताने वाला हूँ कि जो टॉप उनिवर्स्टी हैं इंडिया की उनका कटाफ कितना जा सकता है जैसे अगर आप जनरल काटेगरी के हैं तो आपका 400 से जादा ही होना चाहिए 410 प्लस भी हो सकता है EWS में 380 प्लस होना चाहिए और फिर OVC की बात करता हूँ OVC में 365 प्लस है या 360 प्लस भी है तो OVC का जो चांस है वो बढ़िया कॉलेज मिलने का चांस बन रहा है अगर आप फिर उसके बाद आए SC में अगर आप SC काटेगरी है तो फिर आपका 330 प्लस होना चाहिए अगर आप ST काटेगरी के है तो फिर टॉप इंवस्ट्री आपको तब मिलेगी जब आपका 300 प्लस हो और आप फिसकली हंडिकैट में आते हैं तो आपका 290 प्लस है उनमे पंतञर हो गया और आपका हिसार जो एकरिशार इंवर्सटी है उनकी बारे में जांकरी देना चाहता हूं तो पहले में बताना चाहता हूं भी थे यूंड सकता है अगर आप जीवी पंदनकर की बात करते हैं वहां का कटाफ कितना जा सकता है तो जनरल के लिए 410 प्लस OVC के लिए 390 प्लस SC के लिए 350 प्लस and ST के लिए 340 प्लस अगर आप चौधरी चरंड से हिसार एक्रिकल्चर विए में ST की बात कर रहे हैं तो फिर आपको जो जनरल कटेगरी कर रहें तो फिर आपको कोई न कोई कोई तो मिली जाएगा अगर आप OVC के हैं तो फिर आपका 280 प्लस होना चाहिए अगर आप SC के हैं तो फिर आपका 250 प्लस होना चाहिए और आप ST के हैं तो फिर 230-240 तक है तो आपको कोई न कोई कोई कॉलेज मिली जाएगा इंडिया में टोटल 40-45 इंवरस्टी है जिसमें आपको ICR के थूर मिलता है 1500-2000 इस्टूडेंट के होते हैं इसमें बेचु जैसी उनिवरस्टी जो है वो 15% सीट रिजर्व रखती है ICR के थूर और जैसे रानी लक्षुई भाई हासी की जो एक्रिकल्चर इंवरस्टी है वो तोटल सीट्स जो होती है वहाँ तो वो ICR के थूर रिजर्व होती है मैं इस वीडियो के थूर आपको ही बताना चाहता हूँ कि अगर आपको जो मैंने कटेगरी वाई इतना कटाप बदा है इस वीडियो को हर उस स्ट्टीट से सेर करिए जिसने क्या ICR का फॉर्म वरत है या नीचे कमेंट करिए आपकी अगली समस्चा कौन से है जिस पर हमें वीडियो बनाना चाहिए आपने चैनल को अभी तक सबस्क्राइब नहीं किया तो चैनल को सबस्क्राइब करके बिल आइकन दबाना मत भूले और ना ऐसे वीडियो में सुझाएंगे वीडियो देखने के लिए आप उसका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद